आज हम बनाएंगे बिना घी से gajar ka halwa, एकदम हलवाई स्टाइल और बनाने का बहुत ही आसान तरीका। खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी कि देखते ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा। इस हलवे में बहुत ही कम दूध का हम इस्तेमाल करने वाले हैं।
Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं हेमा और हेमा की रसोई में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं।
गाजर के हलवे बनाने के लिए मैंने इधर लिया है एक लीटर अमूल दूध। आप कैसा भी दूध ले सकते हैं, जो भी आपके घर में अवेलेबल हो। इस दूध को हम पेन में डालेंगे और इस दूध का मैं खोआ बनाने वाली हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम दोनों पैकेट को इस बर्तन में दूध डाल लेते हैं। तो इस हम हलवे में बहुत ही कम दूध का इस्तेमाल करने वाली हूँ फ्रेंड्स, और बहुत ही टेस्टी हलवा बन करके तैयार होता है। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए मैंने दोनों पैकेट डाल दिया है और इस दूध का हम खोआ बनाने वाले हैं। तो मैंने गैस पे रख दिया है और इसे हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे और खोआ बना लेंगे। तो चलिए हम आगे की प्रोसेस करते हैं। इधर मैंने दो केजी लिया है गाजर। गाजर का मैंने अच्छे से छिलका निकाल लिया है। ऊपरी जो भी पार्ट है उसे आप निकाल लें, जो भी उसके रेसे हैं, और इसे छोटे-छोटे पीस में आप काट लें। ये देखिए मैंने छोटे-छोटे पीसेज में काट लिया है और इस तरीके से मैं हलवा बनाऊंगी तो बहुत ही जल्दी बनेगा। तो अब चलिए हम इसे प्रेशर kukar Mein डाल दिए हैं। उसके बाद हम इसमें डालने वाले हैं चीनी। चीनी आपको इसी वक्त डालना है, इससे आपके गाजर के हलवे का कलर बहुत ही प्यारा आएगा। तो आप अपने मीठा अनुसार चीनी डाल सकते हैं, जितना भी आपको मीठा पसंद है। और एक बात का और आपको ध्यान देना है, जब भी आप चीनी डाल रहे हैं तो सबसे पहले आपको गाजर डालना है, उसके बाद से आपको गाजर के ऊपर चीनी डालना है। अगर आप चीनी को नीचे डालेंगे तो जैसे ही आप गैस को चालू करेंगे चीनी kukar Mein चिपक जाएगा। तो आप चीनी को ऊपर डालिए। और इस गाजर में हमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। गाजर में बहुत सारा रस रहता है, उसके वजह से इसमें बहुत सारा पानी भी हो जाएगा और ये अच्छे से पक जाएगा। दो सीटी के लिए हम गैस पे चढ़ा दिए हैं और आगे की हम तैयारियां करते हैं। इधर आपको दूध दिखा रही हूँ। दूध देखिए बहुत ही गाढ़ा गाढ़ा सा हो गया है और भी हम इसे पका लेते हैं। और इधर देखिए दो सीटी बाद मैंने गैस को ऑफ कर दिया है और अच्छे से गाजर जो है पक चुके हैं और इसमें बहुत सारा पानी हो गया। ये देखिए मैंने बताया था आपको इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। गाजर में बहुत सारा रस रहता है और इस गाजर का पानी आपको बिल्कुल भी साइड नहीं करना है। इस गाजर के साथ ही हमें पकाना है, क्योंकि जो भी प्रोटीन विटामिन्स हैं गाजर के पानी में ही है। और साथ में मैंने इसमें चीनी भी डाला है तो इसकी मिठास भी कम हो जाएगी अगर आप इसका पानी फेंक देंगे तो, इसलिए आपको पानी भी नहीं फेंकना है। और इसे मिक्सर से या किसी चॉपर से इसे मैश कर लीजिए। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से मैश भी हो गया है और बहुत ही प्यारा डार्क रेड कलर आया है। अगर आप साथ में चीनी डाल करके गाजर को पका रहे हैं तो बहुत ही डार्क कलर हो जाता है गाजर का। और ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, आप इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें। अब ये देखिए मैंने खोआ जो तैयार किए हैं, हम इसी बर्तन में जो मैश करके रखी हूँ गाजर को उस हम गाजर को हम इसमें डालेंगे और साथ में हम मावे के साथ इस गाजर को पकाएँगे। तो चलिए गाजर को हम पूरा डाल देते हैं और इसे हम मावे के साथ मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद मैंने आधा लीटर और भी दूध रखा है जो कि हम इसके साथ हम पकाने वाले हैं। तो चलिए हम इसे मिक्स कर लिए हैं और आधा लीटर दूध को हम इस गाजर के हलवे में डाल करके पकाएँगे।
गाजर के साथ हमें आधा लीटर दूध ज़रूर से डाल करके हमें पकाना है, क्योंकि गाजर को मैंने उबाल के चीनी के साथ पकाया है तो दूध का उसमें फ्लेवर नहीं आएगा, इसलिए आप इसमें ज़रूर से आधा लीटर बचा के दूध रखें और साथ में आप इसे पका लें गाजर को।
और ये देखिए दूध के साथ मैंने गाजर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद हम इसमें फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हाई टू मीडियम फ्लेम पे दूध के साथ ही हमें गाजर को पका लेना है और इसे सूखा कर लेना है। अब हम इस हलवे में डालेंगे ड्राई फ्रूट। तो चलिए बादाम मैंने ले लिए हैं, उनको मैंने छोटे-छोटे पीस में काट लिया है और थोड़े से घी में भून लेते हैं। ड्राई फ्रूट को भूनने के बाद बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा, तो आप इसे ज़रूर से भून के ही डालें। अब ड्राई फ्रूट में कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं और इस ड्राई फ्रूट को गाजर के हलवे में डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। गाजर के हलवे में बिल्कुल भी दूध जब नहीं रहेगा, gajarkahalwa सूखा सूखा हो जाएगा, तब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। घी डालने से हमारा gajarkahalwa बहुत ही ज़्यादा टेस्टी स्वादिष्ट लगेगा, तो आप इसमें घी ज़रूर से डालें और घी आपको पहले नहीं डालना है। जब दूध गाजर के हलवे में से पूरा सूखा सूखा सा हो जाएगा, गाजर अच्छे से पक जाएगा, बिल्कुल भी उसमें दूध नहीं रहेगा, तब आपको लास्ट में डालना है इसमें दो चम्मच देसी घी। अगर आप घी लास्ट में डालेंगे तो gajarkahalwa बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ऐसा लगेगा कि दो चम्मच के जगह पे आप चार टेबल स्पून घी इसमें डाले हैं। तो आप घी लास्ट में डालिए और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी gajarkahalwa तैयार हो गया है। मैंने घी डालने के बाद सिर्फ मैंने दो मिनट इसे भून लिया है। तो चलिए हम इसे एक बाउल में सर्व करते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखिए gajarkahalwa बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है और बहुत ही आसान तरीका आपको बनाना बताया है। अगर आप इस तरीके से हलवे तैयार करते हैं तो आपके गाजर के हलवे आधा घंटे में तैयार हो जाएँगे और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। एकदम दानेदार खोआ वाला मैंने ये हलवा तैयार किया है। बहुत ही कम दूध में ये हलवे तैयार हो जाते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। थोड़े से मैंने मावे बचा के रखे थे और इस हलवे के ऊपर मैंने थोड़े-थोड़े लगा दिए हैं। काफ़ी खूबसूरत लग रहा है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आप सभी को अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye. Thank you for watching.